हेलो दोस्तों, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में बिहार के तमाम बड़ी खबरें जो आपके लिए जरूरी है उसे देखेंगे। तो फटाफट से आप सभी इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दे और आप बिहार के किस जिले में रहते हैं साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर पूछें। आज की पहली खबर, पटना समेत 20 जिलों में बारिश और बिजली का अलर्ट, सूखे ने बढ़ाई किसानों की चिंता, एमपी यूपी ने बिहार के लिए दस हजार क्यूसेक पानी छोड़ा। जी हां, मौसम विभाग ने पटना समेत बिहार के राज्य के 20 जिलों में भारी बारिश और बिजली गिरने की संभावना जताई है। इस जिलों में पटना, जहानाबाद, नवादा, नालंदा, भोजपुर, बक्सर, वैशाली, मुजफ्फरपुर, पूर्वी चंपारण समेत 20 जिले शामिल है। मौसम विभाग ने इन इलाकों के लोगों को घर से बेवजह बाहर न निकलने की सलाह दी है। साथ ही साथ सतर्क और सावधान भी रहने की सलाह दी है। वहीं आपको बता दें कि बिहार में मानसून के लेट से एक्टिव होने और तुरंत रुक जाने से बिहार में सूखा की स्थिति बन गई थी। इसी बीच यूपी और एमपी ने दस हजार क्यूसेक पानी छोड़ा है। बिहार में सूखा संकट के बीच एमपी और यूपी ने दस हजार क्यूसेक पानी छोड़ दिया है। इससे दक्षिण बिहार में सिंचाई के लिए किसानों को पानी मिलने लगा है। बिहार सरकार की सबसे बड़ी चिंता है लोगों को सूखे के डर से बिहार के बाहर पलायन करना। बिहार में सूखे से बिगड़ते हालात से मजदूरों को रोजी रोटी का भी संकट गहराने लगा है। बड़ी खबर, गाड़ी नहीं खरीदेंगे, किसी को पैर नहीं छूने देंगे, तेजस्वी ने राजद कोटे के मंत्रियों के लिए बनाए नियम, सोशल मीडिया पर रहने को कहा। जी हाँ, बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने के बाद से लगातार बयानबाजी हो रही है। इसी बीच डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने राजद कोटे के सभी मंत्रियों से खास अपील की है। तेजस्वी ने छह पॉइंट्स में बताया कि मंत्री को क्या करना है और क्या नहीं करना है। उन्होंने कहा कि राजद के मंत्री उम्र में बड़े कार्यकर्ताओं, समर्थकों या अन्य व्यक्ति को पांव नहीं छूने देंगे, हाथ जोड़कर ही प्रणाम करें। साथ ही अपनी पार्टी के मंत्रियों से कहा कि वे नई गाड़ी नहीं खरीदेंगे, स्वागत में गुलदस्ते की जगह कॉपी कलम के लेन देन को प्रोत्साहित करेंगे। सभी मंत्रियों से अपील की है कि उनका सभी के साथ सौम्य और शालीन व्यवहार हो, साथ ही बातचीत सकारात्मक हो। सादगी से पेश आते हुए सभी जाति धर्म के गरीब और जरूरतमंद लोगों की प्राथमिकता के आधार पर मदद करे। किसी से भेंट स्वरूप बुके गुलदस्ता लेन देन के बजाय किताब कलम के लेन देन को बढ़ावा देंगे। सभी विभागीय कार्यों में मुख्यमंत्री के नेतृत्व में ईमानदारी, पारदर्शिता, तत्परता और क्विक एक्शन की कार्यशैली को बढ़ावा देंगे। बड़ी खबर, बिहार विधान परिषद सभापति होंगे देवेश चंद्र ठाकुर, नीतीश ने फाइनल किया नाम, मिलने लगी बधाइयां। जी हाँ, बिहार विधान परिषद के नए सभापति का नाम तय हो गया है। कार्यकारी सभापति अवधेश नारायण सिंह के जरिए फिलहाल सदन चल रहा था, लेकिन अब 25 अगस्त को विधान परिषद के सभापति का चुनाव होना है और इसके लिए देवेश चंद्र ठाकुर के नाम पर मुहर लग गई है। 24 अगस्त को नॉमिनेशन करेंगे और 25 अगस्त को नोटिफिकेशन जारी होगा। देवेश चंद्र ठाकुर के अलावा और अन्य नामों की भी चर्चा थी, लेकिन आखिरकार नीतीश कुमार ने देवेश चंद्र ठाकुर के नाम पर मुहर लगा दी है।
बड़ी खबर, बिहार में कृषि, डेयरी और बीपीएससी में इतने पदों पर होगी बहाली। जी हाँ, बिहार में महागठबंधन की सरकार आने के बाद रोज़गार और नौकरी पर सबसे ज़्यादा पहल किया जा रहा है। अब आयोग में कर्मचारियों की कमी को दूर करने के लिए कृषि, डेयरी और बीपीएससी में सत्ताईस सौ इक्यावन पदों पर भर्ती होने वाली है। इसको लेकर लगभग सभी तैयारियाँ पूरी कर ली गई है। आपको बता दें कि कृषि विभाग, पशु मत्स्य संसाधन विभाग और बीपीएससी में सत्ताईस सौ इक्यावन पदों पर भर्ती होगी। इसमें कृषि विभाग में प्रखंड कृषि पदाधिकारी से लेकर माली तक के छब्बीस सौ सड़सठ पद है। वहीं बीपीएससी में चौवालीस सहायक की वैकेंसी है, जबकि पशु मत्स्य संसाधन विभाग के गव्य निदेशालय के 40 डेयरी फ़ील्ड ऑफिसर के पद है। कृषि विभाग की बात करें तो इसमें छब्बीस सौ सड़सठ पदों पर भर्ती होगी। इसमें प्रखंड पदाधिकारी के सात सौ चौहत्तर और सहायक निदेशक सस्य कोटि एक वर्ग दो के नवासी पद का रोस्टर क्लियरेंस हो चुका है। इन पदों की भर्ती बीपीएससी के ज़रिए होगी। बड़ी खबर, पीएम किसान योजना का लेना चाहते हैं बारहवीं किस्त तो फटाफट 31 अगस्त तक पूरा कर ले यह काम। जी हाँ, अगर आप प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना के लाभार्थी हैं तो यह खबर आपके लिए काम की खबर और राहत भरी है। पीएम किसान के लाभार्थियों को एक बड़ी राहत दी है। सरकार एक बार फिर से ई केवाईसी का डेडलाइन को बढ़ाने का ऐलान किया है। किसान भाई अब इकतीस अगस्त तक यह काम पूरा कर सकते हैं। पहले ई केवाईसी पूरा करने की डेडलाइन 31 जुलाई 2022 तक थी। किसान सम्मान निधि के तहत किसानों को अब तक 11 किस्तों का भुगतान किया जा चुका है। आने वाली बारहवीं किस्त के लिए आपको अपना ई केवाईसी पूरा करवाना होगा। इस योजना के तहत किसानों को सालाना छह हजार रुपये सीधे उनके अकाउंट में ट्रांसफर हो जाएगा। इसमें तीन किस्तों के जरिए दो दो हजार रुपये की राशि का भुगतान किया जाएगा। अभी तक किसानों को ग्यारह किस्त का पैसा दिया जा चुका है। अब बारहवीं किस्त का इंतजार है। बड़ी खबर, बीपीएससी परीक्षा में गया में समय से प्रश्न पत्र नहीं मिलने पर छात्रों का हंगामा, किया गया बायकॉट। जी हाँ, बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा शनिवार को आयोजित असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर भर्ती परीक्षा में निर्धारित समय से प्रश्न पत्र नहीं मिलने पर अभ्यर्थी भड़क गए। गया कॉलेज गया सेंटर पर इसके विरोध में परीक्षार्थियों ने हंगामा कर दिया। वहीं अभ्यर्थियों द्वारा हंगामे की सूचना पर एडीएम, सेंटर सुपरिटेंडेंट और आईन अफसर पहुँचे व अभ्यर्थियों को समझाने का प्रयास किया, लेकिन अभ्यर्थियों ने अफसरों की एक नहीं सुनी। वह परीक्षा में अनियमितता का आरोप लगाते हुए परीक्षा को रद्द करने की मांग करने लगे। हंगामा कर रहे अभ्यर्थियों को पुलिस बल की मदद से सेंटर से बाहर कर दिया गया। बक्सर से पहुँचे एक अभ्यर्थी ने बताया कि बीपीएससी द्वारा ली जाने वाली परीक्षा शर्तों के अनुसार 11 बजे हम लोगों को एंट्री दी गई। दोपहर ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट तक परीक्षा कक्ष में वीक्षक सहित कोई नहीं पहुंचा। सेंटर सुपरिटेंडेंट से पूछने पर बताया गया कि प्रश्न पत्र साढ़े ग्यारह बजे मिला ही है। इस बार अभ्यर्थियों ने अतिरिक्त समय देने की लिखित मांग की, लेकिन सेंटर सुपरिटेंडेंट ने ऐसा करने से मना कर दिया। आरोप लगाया कि 12 बजे सेंटर में एक गाड़ी आई जिस पर कुछ परीक्षार्थी थे, उनकी परीक्षा ली गई। वहीं बक्सर से पहुँचे अभ्यर्थी चंद्रभूषण सिंह ने बताया कि 12 बजे तक कुछ अभ्यर्थियों को मोबाइल के साथ परीक्षा सेंटर में एंट्री दी गई है। परीक्षा कक्ष में बारह बजकर पंद्रह मिनट तक कोई नहीं था, लगा ही नहीं कि परीक्षा हो रही है।
बड़ी खबर, बिहार के दो लाख से ज्यादा छात्राओं के लिए अच्छी खबर, सरकार बैंक अकाउंट में भेजेगी दस हजार रुपये। जी हाँ, वर्ष 2021 के इंटर परीक्षा में प्रदेश भर से पाँच लाख चौबीस हजार एक सौ छप्पन छात्राएं सफल हुई थी। इनमें से तीन लाख दस हजार को प्रोत्साहन राशि मिल चुकी है। शेष दो लाख आठ हजार को मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना का लाभ इसीलिए नहीं मिल पाया है क्योंकि उनका आवेदन पोर्टल पर उपलब्ध नहीं हो पाए थे। अब शिक्षा विभाग प्रोत्साहन राशि से वंचित छात्राओं को जल्द योजना का लाभ दिलाने जा रहा है। राशि स्वीकृत के लिए वित्त विभाग को प्रस्ताव भेजा गया है। मुख्यमंत्री बालिका प्रोत्साहन योजना के तहत इंटर पास करने वाले अविवाहित छात्राओं को दस दस हजार रुपये देने का प्रावधान है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने योजना से वंचित छात्राओं को राशि भुगतान की प्रक्रिया सुनिश्चित करने के लिए सभी जिला शिक्षा अधिकारियों को निर्देश दिया है। आरसीपी सिंह को सुपौल जाने से कोई नहीं रोक सकता, बकरी का बच्चा नहीं है वे, चुनाव लड़े बीजेपी साथ है। जी हाँ, जेडीयू से निकलने के बाद आरसीपी सिंह के बिहार यात्रा की घोषणा के साथ ही सियासी बयानबाजी तेज है। सुपौल में शुक्रवार को जेडीयू ने अपने कार्यकारिणी की आपात बैठक बुलाकर आरसीपी सिंह को चेतावनी देते हुए कहा कि वे सुपौल में आते हैं तो अंजाम भुगतने के लिए तैयार रहे। अब इस मामले पर सुपौल के ही छातापुर विधानसभा के भाजपा विधायक और पूर्व मंत्री नीरज सिंह बबलू ने जदयू को खुली चुनौती देते हुए आरसीपी सिंह को सुपौल आने का न्योता दिया है। उन्होंने कहा कि देखता हूं सुपौल में आरसीपी सिंह को कौन रोक सकता है। नीरज सिंह बबलू ने कहा कि आरसीपी सिंह सुपौल से ही चुनाव लड़े, हम उनके साथ हैं। बड़ी खबर, बिहार में इंटर में नामांकन की अंतिम तिथि बढ़ी, अब 25 अगस्त तक होगा एडमिशन। जी हां, इंटर में दाखिले के लिए बोर्ड ने अंतिम तिथि 18 अगस्त तक निर्धारित किया था। बिहार के वैसे छात्र छात्रा जिन्होंने प्रथम सूची जारी होने के बाद इंटर में निर्धारित किए गए 18 अगस्त तक की तिथि तक एडमिशन नहीं कराया है, वैसे छात्र छात्राओं के लिए खुशखबरी है। अब इंटर के प्रथम सूची के छात्र छात्राओं का नामांकन 25 अगस्त तक होगा। इस बारे में बोर्ड द्वारा निर्धारित तिथि में बदलाव करते हुए 25 अगस्त अंतिम तिथि निर्धारित किया गया है। बड़ी खबर, 7 अक्टूबर से दानापुर में होगी सेना बहाली की रैली, तैयारी हुई शुरू। जी हाँ, सेना भर्ती केंद्र दानापुर में 7 अक्टूबर से 26 अक्टूबर तक बहाली चलेगी। इसमें 7 जिलों के अभ्यर्थी भाग लेंगे, जिसमें सिवान, सारण, गोपालगंज, वैशाली, पटना, बक्सर एवं भोजपुर शामिल है। शनिवार को सेना भर्ती केंद्र दानापुर के अनुरोध पर जिलाधिकारी डॉक्टर चंद्रशेखर सिंह की अध्यक्षता में समाहरणालय स्थित सभाकक्ष में सेना भर्ती रैली की तैयारी हेतु बैठक की गई। इसमें रैली के दौरान विधि व्यवस्था, प्रशासनिक प्रबंधन एवं अन्य आवश्यक तैयारियों की समीक्षा की गई। जानकारी के लिए बता दें कि रैली 7 से 26 अक्टूबर तक 20 दिनों तक के लिए चलेगी। इसमें 26 अक्टूबर को होने वाली महिला रैली भी शामिल है। सेना भर्ती रैली में 7 जिलों सिवान, सारण, गोपालगंज, वैशाली, पटना, बक्सर एवं भोजपुर के अभ्यर्थी भाग ले सकते हैं। आयोजन स्थल न्यू केएलपी कॉम्प्लेक्स चंदमारी के समीप दानापुर कैंट पटना है। पुरुष रैली के लिए रैली स्थल पर प्रवेश प्रत्येक दिन रात 1 बजे शुरू होगा।
बड़ी खबर, सीएम नीतीश ने खेत में जाकर देखी सुखाड़ की स्थिति, दूसरे दिन कार से निकले सीएम, कहा किसानों को नहीं होगी कोई दिक्कत। जी हाँ, मानसून की बेरुखी से बिहार में सुखाड़ की स्थिति बनती जा रही है। राज्य के हर जिले में लक्ष्य के अनुरूप धान की रोपाई नहीं हो सकी है। अधिकांश जिलों में 50 प्रतिशत टारगेट भी पूरा नहीं हो पाया है। ऐसे में सीएम नीतीश कुमार लगातार हालात पर नजर बनाए हुए हैं। शनिवार को दूसरे दिन मुख्यमंत्री अल्प बारिश से उत्पन्न स्थिति का जायजा लेने निकले। मौसम खराब होने की वजह से सीएम शनिवार को सड़क मार्ग से कार से निकले। इससे पहले शुक्रवार को वे हेलीकॉप्टर से हवाई सर्वेक्षण पर निकले थे। गया, जहानाबाद और औरंगाबाद का भ्रमण किया था। मुख्यमंत्री ने किसानों की इस दशा को देखकर चिंता जताई है। सीएम ने कहा कि हवाई सर्वेक्षण में वस्तुस्थिति का पता नहीं चल पाता है। बड़ी खबर है, नीतीश कुमार की सरकार में मंत्री नहीं बनाए जाने पर बोले उपेंद्र कुशवाहा, कहा पद नहीं मिशन बड़ा है। जी हाँ, बिहार सरकार में मंत्री नहीं बनाए जाने से जदयू संसदीय बोर्ड के राष्ट्रीय अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा नाराज नहीं है। वे पार्टी गठन के लिए काम करते रहेंगे। उन्होंने शनिवार को ट्वीट करके कहा कि उनके लिए पद नहीं, मिशन और आइडियोलॉजी बड़ी है। बिहार से बाहर होने के कारण उनके बारे में अनेक तरह की भ्रामक और अनाप शनाप खबरें प्रचारित की गई थी और की जा रही है। उपेंद्र कुशवाहा ने कहा कि आज की तारीख में पार्टी संगठन के लिए काम करना उनके लिए सबसे बड़ा धर्म है। ऐसे में उनका पक्ष जाने बिना मंत्री नहीं बनने पर नाराज होने की बात का उन्होंने खंडन किया है। बड़ी खबर, अपनी संपत्ति लालू यादव को गिफ्ट करेंगे सुशील मोदी, कर दिया ऐलान। जी हाँ, बिहार में महागठबंधन की सरकार आने के बाद सत्ता दल और विपक्षी पार्टियों के बीच वार पलटवार का सिलसिला जारी है। इसी बीच अब बीजेपी के वरिष्ठ नेता सुशील कुमार मोदी ने खान एवं भूतत्व मंत्री डॉक्टर रमानंद यादव द्वारा लगाए गए आरोप का जवाब दिया है। सुशील मोदी ने अपनी संपत्ति लालू परिवार को गिफ्ट करने का ऐलान कर दिया है। सुशील कुमार मोदी ने अपने ट्विटर हैंडल के माध्यम से कहा कि पटना का खेतान मार्केट लालू जी की कृपा से उन्नीस सौ पंचानवे में तैयार हुआ। लोधी मुर्ग का मॉल किसका है मुझे पता नहीं। ये दोनों संपत्ति मेरी या मेरे परिवार की है तो आज ही मैं लालू परिवार को गिफ्ट करने के लिए तैयार हूँ। झूठा आरोप लगाने वालों मानहानि का मुकदमा करूंगा। पहली खबर, कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने किया ऐलान, सूखाग्रस्त घोषित होगा बिहार। जी हाँ, बिहार में महागठबंधन की सरकार बनने और मंत्री पद की शपथ लेने के बाद कृषि मंत्री सुधाकर सिंह पहली बार कैमूर पहुंचे। बिहार सरकार के कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने किसानों के लिए बड़ा ऐलान किया है। बिहार को सूखाग्रस्त घोषित करने का ऐलान करते हुए कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने कहा कि जिन किसानों की खेती प्रभावित हुई है उन्हें एक मुफ्त मुआवजा दिया जाएगा। जिन किसानों की खेती हुई है और पानी के अभाव के कारण फसलें नष्ट हो गई है उन्हें भी क्षतिपूर्ति का मुआवजा दिया जाएगा। कृषि मंत्री सुधाकर सिंह ने कैमूर में कहा कि मैं इतिहास के उस दौर में मंत्री पद का शपथ लिया हूं जब सैकड़ों साल में एक बार अकाल आता है। उस भयानक अकाल में हम कार्यभार बीच दौर में संभाले हैं। कैसे बिहार के किसानों को जिन्होंने खेती में पूंजी लगाया है वो वापस आ जाए, हम उस चुनौती को स्वीकार करते हैं। और जहां प्रति खेत है, पानी के अभाव में खेती नहीं हुआ है, वह आपदा के जरिए किसानों तक राहत का काम करेंगे।
आज के लिए बस इतना ही। इसी तरह बिहार के डेली न्यूज़ देखने के लिए आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।